हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरा चैनल में। तो आज हम कुछ नया तरीका से बनाएंगे aloo gobhi मटर का सब्जी, और ये बहुत ही टेस्टी बनेगा। ना इसमें ज़्यादा तेल रहेगा ना ज़्यादा मसाला रहेगा, लेकिन खाने के लिए ना बहुत ही टेस्टी लगेगा। और इसे बनाने के लिए सिर्फ आपको 10 से 15 मिनट टाइम लगेगा और ये बहुत ही जल्दी बन जाता है। तो चलिए रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, आज गोभी का एकदम बहुत ही बढ़िया रेसिपी बनाते हैं, जो कि सिर्फ आपको 10 से 15 मिनट के अंदर बहुत ही बढ़िया रेसिपी आप बना सकते हैं और बहुत ही टेस्टी लगेगा ये रेसिपी। तो सबसे पहले इसे हम काट लेते हैं और इसके साथ भी हम डालेंगे आज आलू डालेंगे और ग्रीन मटर जो होता है ना वो भी डालेंगे। और ये बहुत ही कम तेल में आज बनाएंगे, सिर्फ 10 से 15 मिनट के अंदर ये सब्जी बनकर रेडी हो जाता है और बहुत ही टेस्टी लगता है खाने के लिए। तो इसे काटना कैसे है आपको देखिए, आपको इसे थोड़ा सा ना मीडियम साइज़ में रखना है, ज़्यादा छोटा ज़्यादा बड़ा नहीं करना है, बस आपको ये साइज़ में काट लेना है। तो यहाँ पर देखिए हमारे सारे गोभी जो है ना काट लिया है और उसे एक बर्तन में डाल देते हैं। और इसका अंदर जो है ना आपको भरकर एकदम पानी डाल देना है। आपको इस तरह से पानी में 10 से 15 मिनट के लिए इसे भिगो के रख दीजिए। अगर उसमें कीड़ा होंगे तो वो निकल जाएंगे। तो उसके बाद यहाँ पर मैंने लिया है 3 मीडियम साइज़ का आलू। तो इसे हम थोड़ा सा ना मोटा ही काटेंगे। तो देखिए मैं किस तरह से काट रहा हूँ, उसी हिसाब से आप काट लीजिए। थोड़ा सा मोटा रखना है आलू, क्योंकि थोड़ा सा मतलब ड्राई बनेगा ना, सूखा बनेगा, तो थोड़ा मोटा रहेगा तो आलू तो खाने में भी और देखने में भी बहुत बढ़िया लगेगा। तो आपको इस तरह से आलू जो है ना काट लेना है और इसे भी हम पानी में डाल देते हैं। तो यहाँ पर देखिए कढ़ाई में मैं सबसे पहले डालता हूँ 2 से 3 बड़े चम्मच रिफाइंड तेल। आप चाहिए तो सरसों का तेल यूज़ कर सकते हैं। और इसके बाद मैं डाल देता हूँ थोड़ा सा जीरा। ये एकदम देसी स्टाइल, इसमें ना ज़्यादा तेल होगा ना ज़्यादा मसाला होगा। तो इसके बाद मैं डालता हूँ थोड़ा सा बारीक कटा हुआ अदरक। इसमें हम लहसुन यूज़ नहीं करेंगे, आप चाहिए तो लहसुन और अदरक का पेस्ट भी यूज़ कर सकते हैं। तो इसके साथ साथ मैं डाल देता हूँ 2 मीडियम साइज़ का प्याज मैंने लिया है, जिसे मैंने थोड़ा सा देखिए रफली काटा है, मतलब बड़ा बड़े साइज़ में मैंने काटा है और इसे ब्राउन नहीं करना है। 2 मिनट भूनने के बाद अब सबसे पहले इसमें आलू डाल देना है और आलू डालने के बाद इसे 2 मिनट तक और आपको भूनना है आलू के साथ, क्योंकि प्याज का जो फ्लेवर होता है ना वो आलू का अंदर आ जाएगा और आलू भी हमारा थोड़ा सा पक जाएगा, तो आलू का टेस्ट भी बहुत ही बढ़िया आएगा। उसके बाद हम डाल देंगे इसमें गोभी। तो देखिए बहुत ही बढ़िया कॉम्बिनेशन ये सब्जी जो बनेगा आज, बहुत ही टेस्टी बनेगा। तो इसे भी आपको थोड़ा सा ना भून लेना है 1 और 2 मिनट के लिए। इसके साथ हम डाल देंगे नमक, स्वाद अनुसार हमको नमक डालना है, नहीं तो आपको बाद में भी डाल सकते हैं, लेकिन अभी डालने से इसका स्वाद थोड़ा सा बढ़िया आता है। और इसके साथ थोड़ा सा हल्दी पाउडर भी डाल देना है आपको और इसे अच्छा सा बढ़िया सा मिक्स कर देना है। और अभी हम कोई भी मसाला इसमें ऐड नहीं करेंगे। ढक्कन लगा के 2 से 3 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम में हम इसे पकाएंगे। तो आप बीच बीच में इसे चलाते रहिए थोड़ा सा। तो 2-3 मिनट हो चुका है। तो लगभग हमारा जो गोभी आलू है ना ये 50% तक मतलब कुक हो चुका है।
तो इसके साथ अब डाल देंगे, यहाँ पर मैंने लिया है फ्रोजन मटर। अगर आपके पास फ्रोज़न मटर है तो आप इस्तेमाल कर सकते हैं, नहीं तो फ्रेश है तो आप शुरू से ही डाल दीजिए, क्योंकि जो फ्रोज़न मटर होता है ये थोड़ा सा बॉयल होता है, तो इसीलिए मैंने ये बीच में ही डाल दिया है मैंने। और इसके साथ साथ देखिए मैंने बीच में थोड़ा सा जगह बना लिया है और यहाँ पर मैंने 3 मीडियम साइज़ का टमाटो लिया है और उसको हम इसमें डाल देते हैं ना, इसका कोई पेस्ट हम बनाएंगे, बस इस बीच में आपको डाल देना है। और जो aloo gobhi है ना इसे आपको कवर कर लेना है, तो इसका अंदर ही ये टमाटर जो है ना एकदम बढ़िया सा मतलब नरम हो जाएगा। उसके बाद सब्जी का टेस्ट बहुत ही बढ़िया आएगा। इसके साथ मैं डाल रहा हूँ 2-3 हरी मिर्ची, अगर आपको पसंद है तो डालिए, नहीं तो ये स्किप कर सकते हैं। और इसे आपको 2 से 3 मिनट के लिए और पका लेना है। और आप बीच में भी चेक कर सकते हैं, अगर टमाटो एकदम नरम हो गया तो आप इसे मिक्स कर दीजिए। तो मैंने 3 मिनट तक इसे ढक्कन लगा के पकाया था। उसके बाद देखिए हमारा टमाटो जो है एकदम बढ़िया सा नरम हो चुका है। तो अब हम इसको ना बढ़िया सा एकदम मिक्स कर देंगे और कुछ नहीं करना है, बस आपको सब्जी जो है ना मिक्स कर देना है। तो मैं आपको दिखाता हूँ, अभी आलू देखिए बहुत ही बढ़िया सा बॉयल हो चुका है, मतलब पक चुका है एकदम बढ़िया सा। तो बस अभी आपको इसे मिक्स कर देना है और गैस का फ्लेम जो है एकदम मीडियम पे रखना है। तो अभी हम कुछ मसाला इसमें ऐड करेंगे। तो लाल मिर्ची पाउडर जो है ना 1 छोटे चम्मच लिया है मैंने, और इसके साथ साथ जो है ना भुना हुआ जीरा पाउडर मैं थोड़ा सा इसमें डाल देता हूँ, बढ़िया टेस्ट आता है इससे। और थोड़ा सा आपको धनिया पाउडर डाल देना है। और इसके साथ साथ यहाँ पर मैंने किचन किंग मसाला जो है ना 1 छोटे चम्मच डाल रहा हूँ, अगर वो नहीं है तो आप गरम मसाला इसमें डाल सकते हैं।
तो सारे मसाला डालने के बाद आपको बढ़िया सा मिक्स कर देना है और गैस का फ्लेम जो है ना एकदम मीडियम पे रखना है। और इसे 2 से 3 मिनट के लिए आपको बिना ढक्कन लगाते हुए आप इसे पकाना है, जाकि हमारा जो मसाला हमने डाला ना ये बढ़िया सा मिक्स हो जाए वेजिटेबल के साथ। तो आखिरी में आपको थोड़ा सा धनिया पत्ता डाल देना है। तो बस हमारा ये सब्जी बनकर रेडी हो गया है। ना इसमें ज़्यादा मसाला है ना ज़्यादा तेल है और ये बहुत ही टेस्टी बनता है। तो आप ज़रूर रोटी और चावल पूरी के साथ खा सकते हैं। ये बहुत ही मतलब बढ़िया सब्जी है। इसे बनाने के लिए सिर्फ 15 मिनट लगता है। और ये जो सब्जी है ना ये बहुत ही मतलब मेरा फेवरेट सब्जी है। मैं इसे रोटी पराठा और पूरी के साथ खाता हूँ, मेरे को बहुत ही बढ़िया लगता है। तो आप ज़रूर इसे ट्राई करके देखिए और रेसिपी अगर पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक और एक शेयर कर दीजिए और साथ साथ मेरा चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। तो फिर मिलते हैं दोस्तों और एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।